नमस्कार और स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल जहां पर आपको जारखन टेट, TGT, PGT, टेट की तयारी, NCRT, कच्छा 6-12 सोसल साइन सब्चेक्ट से कराई जाती है और जैसा कि आप जानते हैं आज का जो हमारा चैप्टर है वो कच्छा 7 का हिस्ट्री है और हिस्ट्री में भी आज का हमारा चैप्टर 8 है जिसका नाम है इसवर से अनुराव और इस चप्डर पे हमने अपना फर्स पार्ट कम्प्लीट करा दिया है और अगर आपने उसे नहीं देखा है तो आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर जरूर देखे तो देखिए सिर्शक से ही आप समझ चुके हैं इसमें आपको इश्वर धर्म और किस छेतर में किस व्यक्तिय ने किस धर्म शंप्रदाय को विक्षित किया इसके बारे में हमने पढ़ाया है तो हमने सबसे पहले दचिन भारत के बारे में जाना कि यहां पर किस तरह से नैनार अलवार इन्होंने सात्वी से नौ सताबदी के बीच में काफी सारी संतों होते हैं और ये बहुत सारे जातियों के रहते हैं किसी खास जाती विशेश के नहीं रहते हैं अलग लग जातियों के रहते हैं और खास तोर के तोर पे वे ऐसी जाती रहते हैं जिने अस्प्रीश से समझा जाता था और फिर हमने नैनार के बारे में जाना अलवार के बारे में नैनार की संक्या 63 और अलवार की संक्या 12 फिर हमने संकर रामानूज वर्शवना विर्शेवाद इनके बारे में हमने जाना था फिर हमने महराष्ट के संत के बारे में जाना नर्शी महता के बारे में भी हमने जाना था और कुछ हमने स्थानों के नाम जाना कि वो किसलिए मसहूर थे जैसे कि पंजाब जो था वो भाबा फरीद के लिए दिल्ली कुतुबुदिन बक्तियार काथी के लिए तो हमने ये सब जाना था तो चले आज हम अपने सेकेंड पार्ट और आगे बढ़ते हैं तो आज का जो हमारा मुख्य बिंदू है वो है चेतनी देव तो देखिए सोलवी सताबदी के बंगाल के एक ये कर सकते हैं कि भक्त शंतर राते हैं गब तो सोलवी सताबदी के बंगाल के और राधा कृष्ण के प्रति निष्काम भक्ति भाव का इन्हों ने उपडेश दिया है चेतनी देव ने देखे इनके बारे में काफी सारी जानकारी है ऐसा नहीं है कि आप दो लाइन में ही इनकी जीवनी खतम हो जाती है देखी जो NCART हिस्ट्री जो है कच्छा सेवन का उसमें आपके लिए इतनी ही जानकारी प्रयाप दिये हैं क्या है ना कि जो NCART है वो किसी भी एक्चाम के उसे याद रख सकते हैं फिर है रामचर्टमानस तो आप जानते हैं तुलसी दास ने लिखा है और साथ में सूर्शागर सूर्शावली शाहित लहरी ये सभी को सूर्दास ने लिखा है फिर आता है नाम मीरावाई का तो ये राजपूत की राजकुमारी राती है और इनका विवा सोलवी सताब्दी में मेवार के राजा जो रते हैं राजसी घरान में इनका विवा होता है रविदास जो की अस्प्रेस से संजहें जाने वाले इनकी जाती रती है तो ये उनकी अनुयाई बन जाती है नेक्स्ट है कभी तो देखिए 15-16 सदी में कर सकते हैं इनका आगमन होता है पालन पोशन बनारस या फिर आसपास के इलाके मुसल्मान जुलाहब जो है बुनकर इनका माबर पालन पोशन होता है और यह निरंकार परमिश्वर निरंकार परमिश्वर को यह निगुनगान गाते हैं और सबसे जोरी बात यह है कि गुरु गरंत शाहब पंचवानी और बीजक इन्होंने संगरीत किया है और गुरु गरंत शाहब में भी इनकी जो दोहें हैं वो से शंकलित किया गया है नेक्स्ट है गुरु नानक तो 1479-1549 इनका कारिकाल रहता है तलवंडी में इनका जनम होता है और धार्मिक कारियों के लिए जो जगर नियुक्त की थी उसे धर्मशाल या फिर गुरु द्वारा कहा गया है 1549 में लहना लहना किसने आरम किया तो गुरु अंगद को उत्राधिकारी चुना जाता है और इनकी ही रचनाओं की संग्र को गुरु मुखी लिपी में इसे गुरु अंगद ने किया है नेक्स्ट है गुरु अर्जुन देव तो 1604 में संग्र किया इन्होंने रचनाओं को और इसमें सेख, फरीद, कबीर, भगत, नाम देव इनकी रचनाओं को इन्होंने संग्लित किया तो देखिए पूछा जाता है कि गुरु अर्जुन ने किनके किनके कर सकते हैं कि रचनाओं को संग्रित किया तो इसमें कबीर का भी नाम आता है नाम देव गुरु टेग बहादूर जैसे संत जो थे सूफी वानी की जो वानी थी उससे इन्होंने इसमें जोड़ा नेक्स्ट है गुरु गोविन सिंग तो देखिए 1706 में इसे प्रमानित किया गया और इसे गुरु गरंत साहब की रूप में जाना जाता है गुरु गोविन सिंग नेक्स है देखिए 17 सताबदी में गुरु द्वारा जो है हर मंदर शाहब का सोने का मंदिर है इसके पास रामदासपूर शहर अमरित सहर विक्षित होने लगा तो जिखिए यह जो गुरु द्वारा है सोने का जो है उसे बनाए किसी और ने था और उसके आसपास जो शहर थामरित सहर उसे किसी और ने बसाया और जो कुंड है तालाब है उसे विकिसी और ने बनाया था तो यह अलग-अलग रजाओ के द्वारा पिया गया है जहागीर ने 16 सुछे में अर्जुन देव को मृत्यु दंड का आधेश दिया तो यह भी पूछा जाता है जहागीर न किसे मिटु दंड दिया तो अर्जुन देव को 1699 में गुरु गोबिन सिंग ने खालसा संस्था खालसा पत का जो खालसा पत के नाम से जाना जाने लगा वो 1699 में इसे इन्ही ने आरंद करवाया था अब देखे जो गुरु नानक के जो विचार है नाम का मतलब होता है सही उपाशना, सबसे बड़े तो यह आप चान लें कि गुरु नानक के तीन विचार है नाम, दान और शनान, नाम का मतलब होता है सही उपाशना, दान होता है दूसरों का भला करना, शनान होता है अचार, विचार, इनकी पवित्रता, अब इसी समय माटेन लूथर आते हैं सो विशदी में, इरोप में धार्मिक उतल पुतल काफी होती है, इसाई धर में परिवर्टन लाने वाले कौन थे तो लूथर रहते हैं, और केथोलिक चर्ज के निती, बाइविल की ये विरोधी रहते हैं, तो लूथर ने लेटिन भासा के बजाए, जो आम जनता की जो भास तो देखि आपने भारत में भी देखा होगा, वै दिग काल में जो कर सकते हैं कि बुद्ध ने जो पालि भासा में जो जनता के भासा थी, आम जन देखी लो भासा थी, तो बुध ने पाली में उपडेश दिया, तो यहां पड़ी मार्टिन लूथर ने भी जो धर्म की जो भाजा थी जर्मन उसमें बाइविल का अनुवाद किया और काफी ये अपने धर्म को आगे ले जाते हैं तो यहाँ पर इरोप में मार्टिन लूथर का नाम आता है तो देखिए इस तरह से जो हमारा अधिया एट है इस वर्से अनुराग आज यही पर समाप्त होता है और ने इत्रे सैंस्क्रिप्टियों का निर्मान तब तक के लिए धन्यवाद